हलो दोस्तों नमस्कार क्या हाले स्वागत है आपका कबर एच्पी में तो आईए नजर डालते हैं हिमाचल की तमाम मुख्य बड़ी खबरों पर अगर इससे पहले आप वीडियो को लाइक ने किये तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर भी हैं बताद की भाजपा के राष्ट्र अधक्ष बनने से पहले वे केंद्र में स्वास्त्रमंत्री रा चुके हैं मैं मुल रूप से विलासपूर जी ले के रहने बाली जगत प्रकास नड़ा का जन्वे बिहार की राधनी पतना में 2 दिसंबर 1960 को हुआ मैं नड़ा के प विभिन आंद्रोनों में सेकर्टा से भाग भी लिया पीम मोदी के सपत गरन समारों में पहुँचे हिमाचल से 300 पताधिकारी जी हां दिली में पीम नर्मोदी के सपत गरन समारों में हिमाचल से 300 पताधिकारी सामिल हुए हैं मैं भाचपा के राश्टे अदक जेपी नडडा ने हिमाचल भाचपा के पताधिकारियों और कार्यकरताओं को सपत समारों में सामिल होने के नहोता दिया था। मैं केबिनेट में भाचपा के राश्टे अदक जेपी नडडा को भी सामिल किया गया है। मैं बताती कि हिमाचल भाजपा के महमंत्री बिहारी लाल सर्मा ने बताए कि हिमाचल के लिए खुसी की बात है कि छोटे से राज हिमाचल को कैबिनेट में जगह मिली है। हाला कि इससे पहले भी परधान मंत्री नद मोदी के केबिनेट में अनुराग ठाकूर केबिनेट मंत्र चुके हैं लेकिन इस बार भी हिमाचल को तरजी दी गई है। दारियों के लिए गुड निउच परधे सरकार ने बढ़ा ही डाइट मनी यात्रा भत्ते में भी हुई बढ़ उतरी। जे मुकमंद्र सुकमंद्र सुकू ने कहा कि दे भूमी और बिर भूमी हिमाचल परधेश को खेल भूमी बनाने की दिसा में परधेश सरकार निरंतर परियासरत है। मैं परधेश के कोने कोने से खेल परतिवाओं की खोच कर उनकी परतिवाओं को निखाना जा रहा है। मैं परधेश से बाहर आयोजी थोने वाली खेल परतिवाओं में भाग लेने वाली खिलाडियों को धी जाने वाली डाइट मनी को पांस रुपे किया गया। मैं परतिवाओं में बैठेक का आयोजीन किया गया। मैं बैठेक की अधिता विदानस्वाब अध्यक्ष कुल्दीव सिंग पठानिया ने की बैठेक में मेले के सफल आयोजीन को लेकर चर्चा के साथ ही सरकारी और गयर सरकारी सदस्यों के सुझाव लिये गए। मताद कि कुल्दीव सिंग पठानिया ने परसासन की और से मिंजर मेला के आयोजीन को लेकर की जारी त्यारियों की समिख चाकी उन्हेंने मेला कमिटी के और गयर सरकारी सदस्यों के सुझावों को मेले आयोजीन में सामिल करने का कहा। मैं इस मोके पर सदर विधाय की निरच नगियर के अलावा विविन व्यागों के अधिकारी और मेला कमिटी के गयर सरकारी सदस्यों से मौझूद रहे। मैं मंदर परिसर से लेकर टौबा तक का 51,000 स्कौर मीटर एरिया चिनित क्या गया है। अधार पर नियुक्ते किये के करमचारियों के हवाले था। अध्यापक भी परसान रहते हैं कि छोटे बच्चों को इसकूल बेजने पर अवावक डरते हैं। मैं एक युवग और महिला ने जान पर खेल कर इन बच्चों की जान बचाई और इन बच्चों को उपचार के लिए अस्पतल ले जाए गया। मोसमी बाकी माने तो 20 जून के बाद मानसून पीक पर राता है ऐसे में उसी समय इसकूल भी खोल जाते हैं। मैं उनका कहना है कि उन्हें सौतंतर प्रवाद दिया जा रहा था लेकिन वह केंद्री मंत्रीपत के हगदार हैं। मैं टीडीपी और जेडियू के दो-दो सदस्यों को मंत्री परिसत में सामिल किया गया है। कांगना को अतरिक्त सुरक्षा देने का आकलन करेगी पुलिस सांसत ने पत्रलीख मांगी थी सुरक्षा। जे हिमाचल परिस में मंदी संसदी चेतर से सांसत कांगना रुणत के साथ चंडीगर एरपोर्ट पर हुवी बद सुलिकी के बाद सांसत को अतरिक्त सुरक्षा देने की ज़रुरत का पुलिस विवाग न आकलन करेगा। नहीं मिली है। मैं सांसत पत की सपत लेने के बाद ही सुरक्षा मोहिया करवाई जाती है। बचंडीगर एरपोर्ट पर हुवी घटना के बाद कंगना ने परदेश पुलिस को पत्र लिग कर सुरक्षा मांगी है। सिब खोरी मंदिर जा रहे, तिरतियात्रियों को ले जा रही, बस पर पोनी इलाके के तोरियात गाउं में हमला हुआ। उनने बताए कि बचाओ अभियान सुरू किया गया और पुलिस सेना और अंसेनिक बलों के अतरिकते बल मोके पर पहुँची। बताए कि बस सिब खोरी मंदिर से कटरा लोट रहे थी, तब ही आतंगबाद्यों ने उस पर गोली बारी शुरू कर दी। मैं हमले के बात बस खाई में गिर गें। मैं बस में लगबग 50 लोग मुझूद थी। मैं बताया जाता है कि बस जैसे ही जंगल के इलाके में पहुँचे घात लगाए आतंग्यों ने बस पर तावर्तुड फाइरिंग सुरू कर दी। मैं आतंगबाद्यों की गोली बारी से घबराई ड्राइबर ने बस पर अपना निरंतर खोदिया और बस खाई में जागिरी मैं फिलाल सेना की और से बचाओ अभ्यान चारी है। मैं सरकार ने विभिन अंतराष्टे परतोगिताओं में पदक विजटाओं की पुरुष्कार रासी में उलेकिनिये बढ़तरी करने के साथ-साथ खिलाडियों को मिलने वाले डाइट मनी और यात्रा प्रधानों में विर्धी की है। मैं इसके अत्रिक्ते खेल छत्रावास में रहने वाले खिलाडियों को प्रारंबिक छिक्चास तर तक 250 रुपिये तदा अन्यों को 4 रुपिय की डाइट मनी का प्रधान किया गया है। राजिब गांथी अटल ब्यारी भाचपे से आगे ने किले नन्मोधी तिसरी बार बीजेपी सरकार बनने पर बोले करननन्दा। जब भाचपा परदेश मेडिया परभारी करनन्दा ने कहा कि नन्मोधी राजिब गांथी और अटल ब्यारी भाचपे से भी आगे निकल गए है। इजराइल के पूर्ब पीम इतजाक राबिन भी दो बार अमेरिकी संसत को संबोधित कर चुके हैं। अध्यक्ष का पद समाला तो नड़ा को संसदिये बोड में सामिल किया गया। मैं 2019 में अमित्सा ग्रीमंत्री बने तो नड़ा को भाचपा कराश्टी कारीकारी अध्यक्ष बनाया गया। किसन पुरा में फोयल प्रिंटिंग उद्वग में लगी आग भारी नुकसान की आसंखा। जे ओद्वगी चेतरे किसन पुरा में फोयल पेपर प्रिंटिंग करने वाले अच्छ अरी हंते पैक बिल उद्वग में आग लगी। मैं घटना रिवार सुबह सवा तीन बजे की है। मैं आग पर अगनी समनी भाग की टीम काभू पाने के लिए जुटी हुई है। मैं बारा घंटे बाद भी आग पर पूरी तरह से काबू नहीं पाया गया। मैं आग से भारी नुकसान की असंखा जताई जा रही है। मैं आग लगने के कारणों का अभी पता नहीं चल पाया। कमपनी से एक फायर टेंडर मौके पर पहुचा। मैं सुबह आठ बज़े आग लप्टों पर कुछ काबू पया जा सका। मैं तिसरी मंजीन में गत्ते के डिबों में अभी भी आग सुलग रही है। मैं आग से कमपनी में त्यार माल, कच्छा माल और मशिनरी जल गई है। डमटाल में परवासी ने द्राट से कर दी नाबालिक लड़की की हत्या आरोपी गिरपतार। जिला कंगरा के पुलिस थना डमटाल के तहत पंचायत भदरोया में पिछले काफी समय से रही। पिल अस्पताल नूरपूर को भेज दिया गया। बलकि बूत अस्तर की कमेट्यों का नई सीर से गठन कर सक्रिय किया जाएगा। वो खोद हर जोन में जाकर पार्टी कारे करताओं के साथ बैठेक करेंगे। मैं चुनाव में सिमला ग्रामिनों में पार्टी का परदर्शन अच्छा नहीं रहा। मैं इसका उन अपसोस हैं वो चुनाव परचार के लिए छेतरी में समय नहीं दे पाए। मैं परचार में उतर थे तो कौंग्रेस को लीड मिलती। मैं बाक्री स्वा बुतों पर भाटपां के परति असे बाजी मार गए। मैं बलोग कौंग्रेस के प्ता धिकारियों और कारे कसा नहीं पनी बात रखी है। प्रियेंगा के करेबी केहर सिंग खाची को केबिनेट रेंक सुकु सरकार में मंतरी का एक बद अब भी खाली जे लोकस्वा चुनाव और विधानस्वा उप्चुनाव के नतीजों के बाद धिमाचल पर्दिस में कॉंग्रेस की सुकु सरकार ने पर्दिस कॉंग्रेस की वरिष्ट नेतावा पिरियांका गांधी की करेभी केहर सिंग खाची को केबिनेट मंतरी का दर्जा दिने करने न किया है मैं इस सम्मंद में सासन की ओर से अर्शन जारी हुई है मैं इसके मुताबिक राज्जिवन विकास डिगम लिमिटेट के उपादक्ष केहर सिंग खाची को ततकाल प्रमौसे केमिनेट मंतरी का धर्जा परदान किया गया है हिमाचल में आंधी बारिस के एलो अलट किन सारों में बिगड़ेगा मौसब जाने पूरे हपते का पुर्मानुमान जा हिमाचल परदिस में बीते 24 घंटे के दुरन कई इलाकों में हलकी बारिस दर्ज की गई मुसे बाग का कहना है कि एक कमजोर पच्चे विचोब की वज़े से हिमाचल परदिस के विबिन हिस्सों में घरज चमक और आंधी के साथ हलकी से मध्यम बारिस दर्ज की गई है मैं खास तोर पर उचाईबाले इलाकों में बारिस के साथ हिमपाद भी दर्ज किया जा सकता है मैं इसको लेकर एलो अलर जारी किया गया है इस रिपोर्ट में जाने हिमाचल परदिस के किनकिन इलाकों में हो सकती है जमाजम बारिस जो उतर पचमे यूपी पर एक साइकलोन सरकूलेसन बना हुआ है मैं इसके वज़े से हिमाचल पर्दिस में मौसम बदलने वाला है मैं हिमाचल पर्दिस के विभिन हिस्सों में अग्रे 24 घंटों के दुरान घरच चमक के साथ छेटपूर से लेकर हलकी से मध्यम बारिस की संभावना है हलाकि इसके बाद मौसम सुस्क हो जाएगा मैं मौसम बाक ने हिमाचल पर्दिस के विभिन हिस्सों में 11-13 जून के दुरान लू चलने की संभावना जाताई है बिलास्प में बुजर की दमपती की निर्मम हत्या गोसाला में पड़े मिले दोनों के सब पुलिस ने सुरू की जाच जाए माचल पर्दिस के बिलास्प में बुजर की दमपती की निर्मम हत्या कर दी गई इन दोनों के सब सनिबार सुबा गोसला में पड़े हुए मिले मैं पुलिस ने सब को पोस्ट माडम के लिए भैई दिया है मैं तता मामला दर्जकर चानबिन शुरू कर दिया है मैं सुचना मिलते ही नम होल पुलिस चोकी मोके पर पहाँची और उन्होंने पूरे घर को सिल किया वो गायों को पाल कर दूद बेचने का कारी करते थे इस गाउं के सबी लोग गाय पाल कर दूद बेचने का कारी करते हैं इन दोनों के सब सनिबार सुबा गोसला में पड़े हुए मिले मैं पुलिस ने सब को पोस्ट बाडम के लिए भेज दिया है तदा मामला दर्जिकर छान मिन शुरू कर दी है सिकारी मता मंदिर जा रहे सर्धालों की कार खाई में गिरी दमपती की मौत जिर रव्यार को मता सिकारी देवी के दर्शन के लिए जा रही एक कार आहुन में खाई में गिर जाने से दो सर्धालों की मौत हो गई जबकी पांच लोग खाईल होगे मृतिकों में एक दमपतीवा खाईलों में उनके दो बच्चे सा ससुरुवा एक भांजा सामिल है मैं गाईलों को सिबिल अस्पताल बचबक्स यार से नेर्चोक मेडिकल कोलेज ने फरकिया गया है मैं जहां उनका इलाज जारी है मिलतिकों की पैचान 24 वर्षी लिलम पतनी संदेप कुमार गाउं राजपूरा तैसिल सदरवा जिला बिलासपूर और संदेप निवासी राजपूरा की रूप में हुई मैं घायलन में चार वर्षी हर्स पूत्रे संदेब एक वर्षी पूरवे पूत्री संदेब 48 वर्षी धर्मपाल पूत्रे जगत प्रकास निवासी रामसह, जिला सोलन 48 वर्षी राजो देवी पत्ने धर्मपाल निवासी रामसह, जिला सोलन और बेस वर्षी बल्देब राज पुत्रे बबलू राम निवासी कलर आनंदपूर पंजाब की रूप में हुई है मैं पुलिस के अमसार संदीप अपनी पत्नी बच्चों भांजे और सास असुर के साथ माता सिकारी देवी के दर्सनों के लिए जा रहा था मैं चेल चोक के जंजे हली सड़क पर आहनू के समिप हाथसा हो गया मैं हाथसे में संदीप ने खासनातर पर ही दम तोड़ दिया जबकि उसकी पत्नी लिलम ने बकस्यार हस्पताल में दम तोड़ दिया मैं DSP करसोक ने बताया कि पुलिस ने दम पती के सब पोस्ट मार्णम के लिए भैई दिया तदा घटना के चान मिन की जा रही है उपचनाप की त्यारी में जूटी कॉंग्रेस हमिरपूर दहरा की ब्लॉक कमेटियां भंग जिमाचल कॉंग्रेस हमिरपूर दहरा और नालागड़ में होने बाले उपचनाप को लेकर त्यारी में जूट गई है मैं इसी कड़ी में पाटी ने हमिरपूर और दहरा की ब्लॉक कारिकारनी ततकाल प्रवास से भंग कर दिये मैं कॉंग्रेस के पर्देश परभारी सांसात राजीब सुकला के अनुमोधन के बाद पाटी पर्देशाद देख्ष परतिबास सिंग ने दोनों ब्लॉक की संपूर्न कमेटियों को ततकाल प्रवास से भंग कर दिया है मैं इस समन्द में रवार को पर्देश कॉंग्रेस संगटन महामंतरी रजिनीस की खिमटा ने अधिश्चन जारी किये मैं गोर हो की पर्देश में हमिरपूर सदर बिधानसबा चेदर से आसिश सर्म नलागर से के एलठाकूर और देहरा से होसियार सिंग का इस्तिपा मंजिर होने के बाद अब तीनों बिधानसबा में उपचुनाब होने ऐसे में माना जा रहा है कि उपचुनाब की रूपरेका को देखते हुए ही कॉंग्रिस ने हमिरपूर और देहरा की ब्लोक कमेटियों को भंक किया है मैं समय रहते संगठन को मजबूत किया जा सकी रीन के नाम पर फाइननस कंपणी पर धोका धरी का आरोप पुलिस में दर्ज करवाया केस जब उना की एक नेजी फाइननस कंपणी ने रीन देने के नाम पर उपमंडल अम के तहत एक गाउं की महिला और उनके बेटी के साथ कतीद धोका धरी किया मैं आरोपे की महिला ने ओकते फाइनस कमपनी में पंदर लाग पचास जर का रिन लेने के लिए आवेदन किया था मैं रिन पास होने पर कमपनी की तरब से उनके खाते में तेरासी नो डालकर पचात्र हजार रुपीये कम डालेगे मैं दोकाद लेकी सिकार हुई महिला ने फाइनस कमपनी के खिलाब पुलिस में सिकायत दिये मैं जनकारी के अनुजर बता दिकी कलरूही निवासी परविन कुमारी पतनी गनी सिदत सर्मावब उसके बेटे रगुदत ने उना इस दिद एक निजी फाइनस कमपनी में गत्मा शाड़े पंदर लाख रूपीये के रिन के लिए आविदन किया था मैं मैं मैंला ने सिकायत में बताये कि रिन आविदन के दुरान कमपनी कर्मचारवी ने उन्हें रिन परिक्रिया संबंदित कही तत्य चुपा लिए सपद गरन से पहले मोदी ने राजगार सदेब अटल और वार मेमोरियल जाकर क्या नमन जिए परदान मंत्री मनोनित नर्मोदी ने विरबार सुबरास्टी यूद इसमारक पूर्व परदान मंत्री अटल ब्यार भाजपे की समाधी सदेब अटल तथा मात्मा गांधी की समाधी राजगार जाकर उन्हें सदानजली अरपीत की मताते कि प्या मोदी को कल साम राष्टपती बहुन में आजित समारो में परदान मंत्री पद सपद दिलाई गई मैं प्या मोदी ने सबसे पहले राजगार जाकर राष्टपती मात्मा गांधी को सदानजली अरपीत की मैं मोदी के साथ उनके मंत्री परषद के कुछ सदस भी सपत लिये आज से साच पास मार्ग पर दोड़ेंगे छोटे वहन पांगी के लोगों को मिलेगी सुवीधा जे करीब साड़े 14,000 फोट की उचाई से गुजरने वाले चंबा की लाड़ वया साच पास मार्ग संप्रों के हिसाब से जमी बर्फ को हटा कर लोक रिमानी भागने करीब आठ मा के बाद छोटे वहनों की आवाजाही के लिए खोल दिया है हलाकि साच पास मार्ग पर बड़े वहनों की आवाजाही सुचारू होने में वक्त लगेगा to trendy K sut in this video the bank मैं साच पास मंगा के वहाणों की अवाजाही के लिए खुलने का लिए भषाठी के लोगों को बड़ी रहत मिली ये मैं इस मंकी पर वहाणों की अवाजाही आरम होने जीवाणी ही का जीला मुख्यालि से सिदा संपर्ग भी जुड़ गिया हैं। सुकू सरकार में फिर नई ताच पोशी अब केहर सिंग खाची को भी कैबिनेट रेंग। हिमाचल के इन इलाकों में गरच चमक के साथ बारिस के आसार जाने अगले तीन दिनों तक कैसा रहेगा मौसम। हिमाचल परदेश में आज लोगों को गर्मी सिरहत मिलने के आसार हैं। मौसम बिग्यान केंदर रविवार याने की नौ जून को मद्यम और उचे पहाड इलाकों में अलग अलग इलाकों में बारिस का अनुमान जाताया था। मैं साथी सुमार से भूधबार तक निचली इलाकों में लू चलने का अनुमान जाताया है। मैं घटना तब हुबी जब एक पक्च के लोग खाना खा रहे थे। मैं जहां किसी बात को लीकर दोनों पक्चों में कहा सुनी हो गई जो खूनी जड़ब में बदल गई। मैं जिसमें 12 से 14 लोग घायल हुए। मैं जिसमें से 9 घायलों को दिररात मेडिकल कोलेज जय नहान पहुँचाया गया है। हाना कि खूनी जड़ब के पीछे का कारण सामने नहीं आया पाया है। मैं दोनों गूटों में पत्थर वा रोड़े का परहार करने के लिए इस्तमाल किया गया है। मैं घायलों में सुनिता यादब, गोमल, मंजू करन, पुन्नम, राजिस, आर्तिव, सिवानी को ज़्यदा चोटे आई है। मैं कला हम पलिस थना के एच, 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 ओ, एम, एस, चोहान ने घटना की पुष्टी की है। मामले की जात जारी है। मामले की उमीद है। मैं जिनों ने 2022 पाकितान की जबड़ी से जीत निकाल कर अपनी टीम की जोली में डाल दी थी। ठपड कांड के बाद पीम मोदी के सपद गरन समारो में सामिल हुई कांगना रनौत सेयर की जलक। जिननन मोदी ने हाल ही में दिली की राश्पती भाण में परधान मंत्री पत की सपद ली। उन्हेंने लगातार तिसरी बार पीम पत की सपद ली है। उनके सपद गरन समारो में राजनेती के गनमानियों के साथी फिलमी हस्तियों भी पहुची। इसके साथी नव निर्वाचित संसद और एक्टरिस कंगना रनौत भी मोदी के सपद गरन समारो में पहुची है। जहां से उनके फुटोज और विडियोज वाइरल हुए है संसद मैं आपकी अवाज बनूँगा नीट परिच्छा विबात के बेच रहूल ने छातरों को दिया अस्वासन जी अपुर्वे कॉंग्रिस अद्धक्ष ने कहा कि एक ही परिचा केंदर से 6-6 अधिक्तम अंकों के साथ परिचा में है टोपर रहे जबकि कई छातरों को ऐसे अंक मिले जो तकनीकी रूप से संभव नहीं है महल लेकिन सरकार लगातार पेपर लीक की संभवना से इंकार कर रही है उन्होंने काया कि कॉंग्रिस ने सिख्चा माप्या निपटने के लिए एक मजबुत योजना बनाई है मैं सोसल मेडिया एक्स पर हिंदी में लिखे एक पोस्ट में गांधी ने कहा नन मोदी ने अभी सपत भी नहीं ली और नीट परिच्छा में और निमित्ताओं ने 24 लाग से अधिक छात्रों और उनके परिबारों को तभा कर दिया है दोस्तों खबरों का सिल्चला यहाई समाप तो होता है अगर जनकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक से यर चेनल को सस्क्राइब चरूर करने और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताए कि आप नियूज को कि हिमाचल के कीश कोने से बैठ कर देख रहे है थेंक यू ओल दे वेस्ट जेहिंद जेहिमाचल जे राधा माधा